हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे ड्राई फ्रूट बर्फ़ी, यानी कि पंचमेवा बर्फ़ी इसे बोलते हैं हलवाई की दुकानों पे। आप इसे कोई भी नाम से बोल सकते हो, ड्राई फ्रूट बर्फ़ी भी कह सकते हो, जो भी आपको कहना है कह सकते हो, लेकिन ये बहुत ही सिंपल और बहुत ही जल्दी बनने वाली ये रेसिपी है। इसे हम घर के हिसाब से बनाएंगे। चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं, बहुत ईजी है।
हेलो गाइस, मैं हूं शेफ पवन, आप सभी का soni kitchen में स्वागत है।
इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें कुछ ड्राई फ्रूट चाहिए। मैंने यहाँ पे एक काजू लिया है सबसे ज़्यादा, मतलब कि एक कप काजू है, 200 ग्राम काजू है, और यहाँ पे 50 ग्राम हमारे पास बादाम है और थोड़े से हमारे पास यहाँ पे पिस्ता है। तो इन्हीं तीन ड्राई फ्रूट को मिक्स करके हम बनाने वाले हैं। तो ये जो काजू है, हमें इन तीनों ड्राई फ्रूट को क्या करना है कि पाउडर नहीं बनाना, हमें क्रश करना है। तो इसको क्रश करने के लिए चाहे आप इस तरह का चॉपर का यूज़ कर सकते हो। चॉपर के अंदर आप इसको आप चलाएंगे तो बिल्कुल छोटे-छोटे, बिल्कुल बारीक वाले टुकड़े हो जाएंगे, मतलब कि ये बिल्कुल छोटे-छोटे टुकड़ों में हो जाएंगे, बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं बनेगा ये। तो फाइन पाउडर नहीं बनाना है, आप चाहो तो पाउडर बना के भी कर सकते हो, लेकिन हमें यहाँ पे बिल्कुल छोटे-छोटे, या फिर जैसे हलवाई की दुकानों पे होता है तो उससे क्या होता है कि लच्छेदार कटिंग हो जाती है वो मशीन में। तो लच्छेदार कटिंग अगर आप कर सकते हो किसी तरह से तो कर लेना, नहीं तो आप चॉपर का यूज़ करके इस तरह से आप बिल्कुल बारीक बारीक टुकड़े कर सकते हो। ये देखिए, बिल्कुल इस तरह से मैं आपको इस बाउल में डाल के दिखाता हूँ। ये देखिए, तो ये बिल्कुल बारीक बारीक हमने टुकड़े कर लिए हैं इसके, और बिल्कुल बारीक किया है, वह बहुत ज़्यादा नहीं बारीक है, बस ठीक ठाक है। इस तरह से कर लेना, इससे थोड़े बड़े भी रहेंगे तब भी चल जाएंगे। तो ये जो ड्राई फ्रूट है, इन्हें हमने भूना नहीं है, इन्हें हमने रोस्ट नहीं किया था। तो आप चाहो तो इसे पहले ही फ्राई कर सकते हो, रोस्ट कर सकते हो, उसके बाद पीस सकते हो, या फिर आप पीसने के बाद चाहो तो पैन में थोड़ा सा घी डाल के या फिर ऐसे ही थोड़ा सा पैन में डाल के इसको रोस्ट कर सकते हो, थोड़ा सा भून सकते हो, इससे काफ़ी ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाएगा। ये देखिए, क्योंकि अगर आप पहले से फ्राई करते हो तो आप घी में पहले से थोड़ा सा फ्राई कर सकते हो तो और अच्छी बात है। अगर आप बाद में भी करते हो तो आप एक दो चम्मच घी डाल के आप इसको बाद में थोड़ा सा ऐसे रोस्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे बिना घी वगैरह डाले इसको डायरेक्टली ऐसे ही रोस्ट कर रहा हूँ थोड़ा सा। अगर आपको घी पसंद हो तो यहाँ पे एक चम्मच घी डाल सकते हो। दो से तीन मिनट तक इसको हमें रोस्ट करना है इसी तरह से लो फ्लेम पे, और पैन को भी साथ में इस तरह से हिलाते रहें ताकि ये नीचे की तरफ चिपके ना और बिल्कुल भी जले ना। तो इसी तरह से रोस्ट करते रहना है, आप कढ़ाई में भी कर सकते हो। और हाँ, इसको आप चाहो तो क्रश करने के लिए अगर आपके पास चॉपर भी नहीं है तो आप इसको थोड़ा सा रोस्ट करके पहले से ही पहले से ही सारे ड्राई फ्रूट को रोस्ट करके आप डायरेक्टली बेलन से बेल सकते हो। बेलने से ये बिल्कुल अच्छे से क्रश हो जाएगा। बस ये बिल्कुल रोस्ट हो गया है तो मैंने साइड में रख दिया है। अब हम क्या करेंगे, एक दूसरा पैन लेंगे जिसके अंदर एक कप चीनी यानी कि दो सौ ग्राम चीनी हम ऐड करेंगे और आधा कप पानी डाल देंगे इसके अंदर। मतलब कि जितना चीनी उसका हाफ आपने यहाँ पे पानी डालना है। उसके बाद एक बार अच्छे से उबाल लेना है। जब हमारी चाशनी बिल्कुल अच्छे से उबल जाए तो उसके एक मिनट आपने अच्छे से इसको उबालना है, मतलब एक मिनट तक उबलने देना है ताकि इस चाशनी में एक तार बन जाए।
फ्लेवर के लिए अगर आप कुछ डालना चाहें, जैसे केवड़ा वाटर या फिर रोज़ वाटर, जो भी आपके पास है आप यहाँ पे डाल सकते हैं। तो मेरे पास केवड़ा वाटर है, मैंने डाल दिया है इसके अंदर थोड़ा सा, एक चम्मच के करीब, और अच्छे से इसको उबलने देंगे एक मिनट तक, ताकि इसके अंदर एक तार वाली चाशनी बन जाए। देखिए एक मिनट उबलते हुए हो चुके हैं। अब इसको ऐसे हाथ लगा के चेक करना है, इस तरह से एक तार इसके अंदर बननी चाहिए। देखिए एक तार इसके अंदर बन चुकी है चाशनी में। तो अब हम क्या करेंगे, इस चाशनी को बंद कर देंगे, गैस बंद कर देंगे और थोड़ा सा इसके अंदर हमें केसर डालना है। केसर थोड़ा सा मैंने पानी में भिगा के रख दिया था, तो काफ़ी अच्छे से कलर आ गया है। और कलर अगर आप इस और डालना चाहें तो आप और भी अलग से डाल सकते हैं। मैंने येलो फूड कलर थोड़ा सा इसके अंदर डाल दिया है। ये वैसे अलग अलग कलर्स में बनाए जाते हैं हलवाई की दुकान में, तो जो भी आपको अच्छा लगे। मैंने यहाँ पे केसर वाला बनाया है, तो इसीलिए थोड़ा सा मैंने येलो फूड कलर डाल दिया ताकि केसर वाला कलर लगे देखने में। उसके बाद हम ये जो ड्राई फ्रूट हमने रोस्ट करके रखा है वो सारा हम इसके अंदर डाल देंगे। तो गैस बंद है, गैस को अभी बंद ही रखना है। पहले इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेना है। उसके बाद जब ये मिक्स हो जाएगा तो फिर लो फ्लेम पे गैस को ऑन करना है और लो फ्लेम पे सिर्फ एक मिनट के लिए पकाना है। ये देखिए बिल्कुल आसानी से ये मिक्स हो जाएगा। इसके अंदर हमने कोई ज़्यादा पाउडर नहीं बनाया है, तो ये बिल्कुल दरदरा ही रहने वाला है, मतलब कि ड्राई फ्रूट वाला ही पूरा टेस्ट रहने वाला है और पूरा जो ड्राई फ्रूट का दरदरापन है वो सारा कुछ आपको फील होगा खाने में। तो बस हमें इसको बाइंडिंग में लेके आना है, इसीलिए हमने यहाँ पे इस तरह से एक तार वाली चाशनी बनाई है। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसके अंदर एक चम्मच, बड़ा चम्मच हम घी डाल देंगे। घी से क्या होगा कि ये बिल्कुल अच्छे से पैन को छोड़ने लग जाएगा और ये सॉफ्ट रहेगी बर्फ़ी और इसे हम लॉन्ग टाइम तक स्टोर भी कर सकते हैं। तो ये फ़ायदा होता है घी डालने का। इसके अंदर थोड़ा सा इलायची का पाउडर भी डालना है, वो मैंने डाल दिया है। एक्चुअली कैमरा ऑन नहीं हुआ तो मैं आपको दिखा नहीं पाया, तो वो मैंने पहले ही डाल दिया। घी से पहले मैंने इलायची का पाउडर ही डाला था। तो बस एक बार इस तरह से जब अच्छे से उबल जाए, ये देखिए एक मिनट मैंने बोला था इसको लो फ्लेम पे पकाने को, तो जैसे ही एक बार ऐसे उबाल आ जाए तो गैस को बंद कर देना। बस गैस बंद करने के बाद इसे हमें ठंडा करना है और जैसे जैसे ये ठंडा होता जाएगा, ये देखिए बिल्कुल टाइट होता जाएगा। ये देखिए इस तरह से बिल्कुल टाइट होने लग जाएगा। बहुत ज़्यादा टाइट नहीं होना है, मतलब बहुत ज़्यादा इसको टाइट नहीं करना है। अगर ये ज़्यादा टाइट होने लग जाए, बहुत ज़्यादा एकदम कड़क होने लग जाए, तो इसके अंदर एक दो चम्मच पानी डाल सकते हो आप। उसके बाद हम यहाँ पे एक ट्रे रेडी करेंगे जिसके अंदर हम बर्फ़ी सेट करेंगे। थोड़ा सा ऑयल से इसको हम ग्रीस कर लेंगे और उसके बाद हम इसके अंदर ही बर्फ़ी को सेट करेंगे। तो कोई भी बर्फ़ी हो आप बिल्कुल अच्छे से थोड़ा सा ठंडा करके ही इसको सेट करें ताकि जो बर्फ़ी है वो बिल्कुल सॉफ्ट रहे, बिल्कुल हार्ड ना हो। तो देखिए हमने इसको ठंडा कर लिया है, हाथ लगाने के लायक रहे इतना कि मतलब थोड़ा सा गर्म भी है और इतना ज़्यादा गर्म भी नहीं है कि हाथ ना लगा सकें। तो बस एक ट्रे के अंदर हम इसको निकाल देंगे और बिल्कुल अच्छे से हम इसको फैला के सेट कर देंगे। जैसे भी आपको शेप रखना है, कि जैसे भी आपको पतन पतला या मोटा रखना है, थिकनेस वगैरह, वैसे आप इसको सेट कर सकते हो। ऊपर से थोड़ा सा ड्राई फ्रूट और लगा देंगे ताकि और अच्छा लगे देखने में। मैंने यहाँ पे एक कटे हुए पिस्ता बादाम थोड़ा सा ऊपर से लगा दिया है और उसके बाद इसको हाथों से अच्छे से प्रेस कर देंगे ताकि अच्छे से ड्राई फ्रूट इसके ऊपर चिपक जाए और ये बिल्कुल आराम से जब हम कटिंग करें तो ये कटिंग करने के टाइम पे चाकू में फंस के निकले ना, तो बस इसको हम चिपका देंगे इसी के ऊपर आराम से और इसे दो तीन घंटे के लिए हम सेट होने के लिए छोड़ देंगे ऐसे ही। तो रूम टेम्परेचर पे ऐसे ही दो घंटे के लिए रख देना है, बस ऐसे फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आप चाहो तो जल्दी कट करना है तो आप दस से पंद्रह मिनट के लिए फ्रिज में भी रख सकते हो। उसके बाद दो घंटे के बाद हम इसकी कटिंग कर लेंगे और कटिंग करने के बाद ये हमारी बिल्कुल पंचमेवा बर्फ़ी रेडी है। ड्राई फ्रूट बर्फ़ी या फिर पंचमेवा बर्फ़ी, जो मर्जी आप बोल सकते हो। इसे मेवा बाइट भी बोला जाता है। इसे आप रैपर में पैक करके आप इसको रखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा, मेवा बाइट बन जाएगा ये। ये देखिए, तो बिल्कुल इसके नीचे हम चाकू इस तरह से मारेंगे और ये बिल्कुल परफेक्टली निकल के आ जाएगा। ये देखिए, तो इसी तरह से हमें सारे पीसेस को निकाल लेना है और उसके बाद अगर मैं आपको तोड़ के दिखाऊं तो ये देखिए दोनों तरफ से बिल्कुल परफेक्ट लग रहा है। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट बर्फ़ी, मॉइस्ट है, बिल्कुल सॉफ्ट है और मुंह में डालते ही ये बर्फ़ी घुल जाने वाली है। तो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही जल्दी बनने वाली ये रेसिपी है और इसे आप दिवाली में या कभी भी कोई भी फेस्टिवल हो या घर में वैसे ही खाने का मन करे तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और ये लॉन्ग टाइम तक आप स्टोर भी कर सकते हैं, आप इसे फ्रिज में एक महीने तक रख के भी खा सकते हैं। तो, तो कैसी लगी दोस्तों ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइए और कौन-कौन सी रेसिपीज़ बनाने हैं वो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को ज़रूर दबाएं। Thank you.
तो दोस्तों हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आपने हमारे वीडियोस को अभी लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में घंटी वाले बटन को भी ज़रूर दबा लें ताकि आप सभी को हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।